देखिए जहां तक opposition के जो MPs थे वो आज मनिपूर गये थे मनिपूर से आने के बाद जिस प्रकार का बयान उनका आया है चिंता जनक है दुखद है राजनीती नहीं करना चाहिए जहां भी समवेदन शीलता होती है वहां sensibility के साथ काम लेना चाहिए वहां संसनी नहीं होनी च जो सवाल पूछना चाहते हैं चर्चा में जो सवाल पूछना चाहते हैं आप सवाल पूछिए हम जवाब देंगे चर्चा से भाग रहे हैं और मैं आपको लिखके दे रहा हूं आप देखिएगा कल से फिर राजनीती शुरू हो जाएगी संसत को किस प्रकार टप करना है किस प्रकार से बंद करना है यही उनकी रणनीती रहेगी solution किस प्रकार से solve करना है यह उनकी रणनीती नहीं रहेगी सुल्जाना यह कभी रणनीती रहती है उल्जाना यही उनकी रणनीती रहती है यह चिंता का विशय और दुख का विशय है मैं आज सवाल पूछना चाहता देखिए मानिय ग्रह मंत्री अमिज शाह जी जब मनिपूर गए थे, तीन दिन के निवास के लिए प्रवास के लिए वो मनिपूर गए थे, वहाँ भी उन्होंने All Party Meeting बुलाई, सभी पार्टियों के साथ बैठ कर सगन चिंतन किया था, वहाँ बैठक किया था, सब के साथ बा और थी स्टेट में जहाँ Insurgency पहले कौमन था, पहली बार ऐसा हुआ कि देश के ग्रह मंत्री तीन रात वहाँ प्रवास करके आते हैं, मगर जो Opposition के ये MP हैं, वो केवल और केवल राजनीती करने जा रहे हैं, आप राहुल गांधी जी को देखिए, पिछली बार वहाँ र खड़काया लोगों को, हेलिकॉप्टर की वेवस्था थी, हेलिकॉप्टर में गये नहीं, जवरन जाके रोड में जिस प्रकार की स्थिती उत्पनने की, उसका खामियाजा भुगतना पड़ा, आज भी जिस प्रकार से Opposition राजनीती करने की कोशिश कर रही है, एक सवाल मै Opposition से पूछना चाता हूँ, आप इतने वर्षों तक सत्ता में रहे नौर्थीस्ट में, क्या कारण है, इन्फिल्ट्रेशन, घुस्पैट एक बहुत महत्तोपून विशय है नौर्थीस्ट में, क्या कारण है कि जो 400 किलो मीटर का बॉडर है मनिपूर और मायनमार के बीच म आज तक आपने एक किलो मीटर भी वहाँ पर फेंसिंग नहीं किया, आज मैं धन्यवाद देता हूँ, यह हमारी सरकार है जो पूरा का पूरे सर्वे किया है, 10 किलो मीटर जो 400 किलो मीटर का मनिपूर का एरिया है, बॉडर एरिया, 10 किलो मीटर का फेंसिंग हो गया है, 80 किल पर काम चल रहा है और संपूर्ण एरिया का सर्वे हो चुका है यह पहले क्यूं नहीं हुआ था लिगसी इशू आप छोड़के आते हैं आप बताइए क्या यह हकीकत नहीं है कि मनिपूर में 90 के दशक में जब दंगे होते थे वो किस प्रकार का रूप होता था कभी पार्ला सौ लोगों की मौत हुई है उनके कारेकाल में जब नागा कुकी जड़प हुआ था जब मितेई पांगल जड़प हुआ था जब कुकी पाइते जड़प हुआ था यह सब कुछ मिला दे आप मनिपूर में देखिएगा इनसर्जन्सी होती थी एक दिन भी चर्चा नहीं करते थे किसी विशय को सौल्व किया नहीं और आज राजनिती करना चाते हैं मानिया ग्रहमंत्री जी ने जो पार्लमेंट में कहा है वहां आज मैं पार्टी प्रवक्ता के नाते दुरहना चाहूंगा कि चर्चा करिए पा इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना न भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस न करें तो जुड़े रहे हमारे साथ और देखते रहे है योस 24